दोस्तों नमस्कार, हमारे YouTube channel health fitness में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं Clindamycin phosphate gel के बारे में। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बातें करके देंगे। तो दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और ध्यान से देखिए, तभी आपको Clindamycin phosphate gel के बारे में अच्छे से जानकारी मिल पाएगी। ये आप स्किप नहीं करेंगे तभी आपको इसके बारे में अच्छे से जानकारी मिल पाएगी। तो आइए जानते हैं Clindamycin phosphate gel के बारे में। तो इससे पहले दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारे नई वीडियो की अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो आइए जानते हैं Clindamycin phosphate gel के बारे में। यह मार्केट में तमाम नाम के जेल मिल जाते हैं। Clindamycin Gel में भी आता है और कैप्सूल में भी आता है। अगर आज हम बात करेंगे सिर्फ जेल के बारे में, Clindamycin Gel मार्केट में आपको अलग-अलग नाम से यह क्रीम आपको मिल जाएगी। इस जेल को तमाम प्रकार की कंपनियां मैन्युफैक्चरिंग करती है, इसलिए आपको मार्केट में अलग-अलग नाम से यह जेल आपको मिल जाती है। और जब भी आप इस जेल को लें तो इसका एक्सपायरी डेट एक बार देखने के बाद आप इस जेल को ले सकते हैं। और ज़्यादातर यह जेल को डॉक्टर के अनुसार, डॉक्टर के सलाह के अनुसार लेने की कोशिश करिए। तो आइए जानते हैं Clindamycin phosphate gel ये किसमें काम आता है। Clindamycin phosphate gel इसमें त्वचा के लिए एक बेहतरीन एंटीबायोटिक जेल है, जिसमें क्लिंडामाइसिन 10 मिलीग्राम है। यह जीवाणु प्रोटीन संश्लेषण को रोकने का काम करता है। यह क्रीम चेहरे पे झाई हो, दाग धब्बा हो, मुहासे हो, कील मुहासे हो तो वहाँ पर इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। इस यह एक एंटीबायोटिक जेल है और यह एक्सटर्नल यूज़ किया जाता है। इसको यूज़ कैसे किया जाता है आइए जानते हैं इसके बारे में। इसको जब भी आप यूज़ करें तो दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं और जब भी यूज़ करें तो आप चेहरे को अच्छे से धुलने के बाद तब इस जेल को आप उपयोग कर सकते हैं। और ज़्यादातर शाम को ही यह क्रीम लगाने की कोशिश करिए और जब भी आप लगाइए तो अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही लगाइए। इसको लगाने से साइड इफ़ेक्ट क्या होता है आइए जानते हैं इसके बारे में। इसका ज़्यादातर कुछ खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, फिर भी त्वचा पर लाल खुजली होना या फिर त्वचा में हल्का सूखापन या फिर जलन अगर हो रहा है तो आप इस क्रीम को तत्काल बंद करके अपने नज़दीकी डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही इस जेल को आप दोबारा लगा सकते हैं, अन्यथा डॉक्टर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग, लगा होगा तो आप अपने ज़रूरतमंद लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारे नई वीडियो की अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।